Hello everyone, hope you're all doing well. Welcome और welcome back to my channel. तो क्लास इलेवेंथ आरोह भाग वन से चैप्टर नंबर फाइव है galta loha. इसके जो लेखक हैं वो शेखर जोशी जी हैं। तो आज हम इसके एक्स्ट्रा क्वेश्चन एंड आंसर को यहाँ पर कवर करेंगे और ये सभी क्वेश्चन आंसर्स जो हैं एग्ज़ाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पोर्टेंट है। और स्टूडेंट इस चैप्टर की जो एनसीईआरटी के सॉल्यूशंस हैं वो भी ऑलरेडी कवर्ड हैं। अगर आप देखना चाहते हैं तो चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर उन्हें देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं हम अपने क्वेश्चन को। तो जो क्वेश्चन है कि मोहन के लखनऊ आने के बाद के समय को लेखक ने उसके जीवन का एक नया अध्याय क्यों कहा है? क्योंकि जो मोहन है पहले गांव में रहता था, लेकिन पढ़ने के लिए वो फिर लखनऊ आ जाता है और वहीं से उसके जीवन का एक नया अध्याय शुरू हो जाता है। तो ऐसा लेखक ने क्यों कहा? तो उत्तर होगा कि इस कहानी के अनुसार जब मोहन अपना गांव छोड़कर लखनऊ शहर पढ़ाई करने के लिए आता है तो उसका जीवन वाकई में पूरी तरह से बदल जाता है। वह अपने गांव के स्कूल का एक मेधावी छात्र था और उसका पूरा ध्यान अपनी पढ़ाई लिखाई पर ही केंद्रित रहता था। तो जब तक वो गांव में रहा, एक होनहार बालक के रूप में उसकी पहचान होती थी। उसके टीचर उसे बहुत प्यार करते थे, गांव वाले उसे बहुत होनहार बालक समझते थे और उसके पिता को भी पूरी तरह से ये उम्मीद थी कि उसका जो बच्चा है एक ना एक दिन पढ़ लिख कर अपने पैरों पर आएगा और वो बड़ा बाबू बनेगा। तो ऐसा उसके पिता भी सोचते थे और गांव वाले भी सोचते थे। जबकि लखनऊ पहुंचकर उसे रमेश के घर के कामों के अलावा पड़ोस की महिलाओं के कामों में भी हाथ बटाना पड़ा, क्योंकि लखनऊ में वो जिसके सहारे आया था वो रमेश बाबू के सहारे आया था और रमेश बाबू कौन थे? वो उन्हीं की जात बिरादरी के भाई बंधु थे। अब वो उनके जब घर आया आगे की पढ़ाई को जारी रखने के लिए तो उसे घर का काम करना पड़ा, घरेलू नौकर की तरह उससे व्यवहार हुआ और अड़ोस पड़ोस की महिलाओं का भी उसे काम में हाथ बटाना पड़ा और इसी कारण उसे पढ़ाई के लिए समय ही नहीं मिल पाता था। अब इसलिए वो ना तो ढंग से पढ़ाई कर पाया और ना ही अपने नए स्कूल में कोई ख़ास अपनी पहचान बना पाया, क्योंकि सारा दिन तो वो नौकरों की तरह काम ही करता रहता था। गांव का ये होनहार बालक लखनऊ आकर एक मामूली घरेलू नौकर के जैसे जीवन जीने पर वो मजबूर हो चुका था और अब उसकी पहचान सिर्फ और सिर्फ एक घरेलू नौकर की थी कि जो अपने खाली समय में घर का काम करेगा। इसी वजह से लेखक ने कहा कि लखनऊ आने के बाद का जो समय था वो मोहन के जीवन का एक नया अध्याय था। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कि किस कथन को लेखक ने जबान के चाबुक को कहा और क्यों? कि मास्टर सिंह है, उन्होंने एक वाक्य बोला था धनराम को और उनकी इस वाक्य को लेखक ने कहा कि जबान के चाबुक, तो ऐसा उन्होंने क्यों कहा? तो उत्तर होगा कि जो मास्टर जी हैं वो धनराम को बोलते हैं, तेरे दिमाग में तो लोहा भरा है रे, विद्या का ताप कहाँ लगेगा इसमें। मास्टर त्रिलोक सिंह के इस कथन को लेखक ने जबान के चाबुक कहा है। galta loha कहानी के अनुसार मास्टर त्रिलोक सिंह ने यह व्यंग धनराम के ऊपर तब किया था जब वह मास्टर जी को तेरह का पहाड़ा नहीं सुना पाया था, क्योंकि जो धनराम के पिता थे वो लोहार थे, ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, गरीब घर को बिलोंग करता था धनराम, और इसी वजह से मास्टर जी ने उसे कहा कि तेरे दिमाग में तो लोहा ही भरा है, विद्या का ताप तुझे कहाँ पर लगेगा। जाति को लेकर किया गया मास्टर त्रिलोक सिंह जी का जो ये व्यंग था वो धनराम के मन को बहुत गहरा आघात पहुंचा गया, क्योंकि एक तरीके से मास्टर जी ने उसकी जाति पर ही प्रहार कर दिया था कि तू तो लोहार का बेटा है, तो तेरे दिमाग में भी इसलिए लोहा ही भरा हुआ है, विद्या की पढ़ाई तू कहाँ कर सकता है, पढ़ाई लिखाई तेरे बस की बात नहीं है, तू तो जाकर लोहा ही पीट। जिस कारण धनराम के मन में हीन भावना ने जन्म ले लिया और फिर उसे ये भी लगने लगा था कि वाकई में पढ़ाई लिखाई उसके बस की बात नहीं है, इसलिए वह अपनी पढ़ाई पूरी नहीं कर सका। क्योंकि जो मास्टर जी थे उसको पढ़ाई लिखाई करवाने के बजाय, उसको समझाने के बजाय, उसको प्रोत्साहित करने के बजाय हमेशा ही उसे हीन भावना से उसको ग्रस्त रखना चाहते थे और हमेशा से उस पर कटाक्ष किया करते थे। और इसी वजह से धनराम के मन में कहीं ना कहीं ये विचार आना शुरू हो गया कि पढ़ाई लिखाई जो है उसके बस की बात तो अब बिल्कुल भी नहीं है और उसे पढ़ाई लिखाई छोड़ देनी चाहिए और अपने पिता के कामों में ही हाथ बटाना चाहिए। तो इस प्रकार से जो मास्टर जी का ये वाक्य था, इसी को जबान का चाबुक जो है लेखक ने कहा, जो कि धनराम की पूरी ज़िंदगी को ही बदल कर रख गया। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कि पाठ में निम्नलिखित शब्द लौह कर्म से संबंधित है, किसका क्या प्रयोजन है, शब्द के सामने आप लिखिए। और जो शब्द हैं वो कौन-कौन से हैं, वो है धोकनी, दराती, संडासी, ऑफर, हथौड़ा। अब ये सारे के सारे जो शब्द हैं, ये सारे के सारे शब्द जो है लौह कर्म से संबंधित है, यानी कि एक जो लोहार होता है या लोहे से संबंधित जो लोग कार्य करते हैं तो उनके वहाँ पर इन शब्दों का प्रयोग किया जाता है। तो आप इन शब्दों के क्या वाक्य बन सकते हैं या इनके अर्थ क्या हैं, आप यही बताइए। तो उत्तर होगा धोकनी। अब जो धोकनी है, इस यंत्र को मुंह में लगाकर इसमें आग को फूका जाता है, जिससे आग तेज़ी से जलने लगती है। ये एक लंबा पाइप होता है लोहे का, और जब एक सिरे को मुंह से लगाकर इसमें हम फूंक मारते हैं तो वो बड़ी स्पीड से एक टारगेट की तरह जो है आग के ऊपर लगती है और आग तेज़ी से जलने लगती है, उसी को कहा जाता है धोकनी। अब है दरांती, तो ये एक ऐसे प्रकार का लोहे का औजार हो जाता है, होता है जिससे मुख्य रूप से घास काटने या फसल काटने के काम में आता है। और गांव में जो लेडीज़ होती हैं वो दरांती से सब्जियां वगैरह भी काटती है। तो जो दरांती जो होता है, ये जो औजार होता है, ये मेन घास काटने और फसल काटने के काम आता है और गांव में सब्जी काटने के काम भी आता है।
अब है संडासी कि यह लगभग कैंची के समान ही एक औजार होता है जिससे गर्म लोहे या गर्म वस्तु को पकड़ा जाता है। जब लोहे को पीटते हैं या अल्टा पलटी करते हैं तो इसी औजार से, कैंची की तरह का ये औजार होता है, इसी से गर्म लोहे को पकड़कर अल्टा पलटी करते हैं या इधर उधर हिलाने का काम करते हैं, तो उसको संडासी कहते हैं। अब है ऑफर, और ऑफर का मतलब होता है कि लोहे के औजार पर बर्तन बनाने की जो भट्टी होती है, भट्टी को ऑफर कहा जाता है। अब है हथौड़ा, तो लोहे व लकड़ी से बना एक औजार होता है जो लोहे या किसी अन्य धातु को पीटने के काम आता है। और हथौड़ा जो है एक बड़ा ही है जो कि लगभग आपको अपने आसपास कहीं ना कहीं ज़रूर देखने को मिल जाएगा। तो स्टूडेंट, उम्मीद है ये सभी आंसर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुए होंगे। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching, stay connected. Thank you.